आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मेरे मंच the Bihar teacher history maker पर उपस्थित सभी विद्वान शिक्षकों का स्वागत है। आज मैं एक नए टॉपिक को लेके आई हूँ, जो मेरा नया टॉपिक है, मेरे कॉम्पिटिटिव जो एग्ज़ाम का मैं क्लास ले रही हूँ सी tet, इसके बारे में ये मेरा नया टॉपिक है। सी tet 2022 के जो एग्ज़ाम्स हैं, इसमें मैं पैडागॉजी सब्जेक्ट बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के अंतर्गत राष्ट्रीय पाठ्यचर्या निर्माण और इसके रूपरेखा का वर्णन करूँगी। जैसा आप सभी देख रहे हैं, ये राष्ट्रीय पाठ्यचर्या निर्माण और इसकी रूपरेखा क्या है, इसके बारे में आज हम सभी लोग जानेंगे। ये राष्ट्रीय पाठ्यचर्या यानी कि हमारे देश का जो पठन पाठन हम जो तरीके से पढ़ते हैं, किस तरीके से हमारे यहाँ पढ़ाई लिखाई होती है, इसकी व्यवस्था क्या है, इसके बारे में हम सभी जानकारी इस चैप्टर से पाएँगे। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के अंतर्गत नेशनल कैरिकुलम फ्रेमवर्क, इसको हम लोग नेशनल कैरिकुलम फ्रेमवर्क के नाम से संबोधित करते हैं। नेशनल कैरिकुलम फ्रेमवर्क, ये जो नेशनल कैरिकुलम फ्रेमवर्क है उससे राष्ट्रीय पाठ्यचर्या एनसीएफ, ये मुख्यतः एक क्या है तो दस्तावेज है। ये क्या है? दस्तावेज है। दस्तावेज यानी कि एक लिखी हुई सामग्री है जिसमें लिखा गया है कि शिक्षा से संदर्भित सभी बातें इसमें सुरक्षित रखी गई हैं कि किस प्रकार बच्चे को शिक्षा से जोड़ा जाए, किस प्रकार बच्चों का सही मार्गदर्शन हो और किस प्रकार बच्चे को हम समुचित ढंग से विद्यालय स्तर पे पढ़ाएँ, इसके बारे में इस पुस्तक में लिखा गया है। और हम ये कह सकते हैं कि हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है इस पे इसका बहुत असर पड़ता है। हमारी शिक्षा व्यवस्था इस पाठ्यचर्या के अनुरूप ही चलती है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की उत्पत्ति कैसे हुई है, हम लोग अब इसके बारे में जानेंगे। तो इसकी उत्पत्ति हुई है रविन्द्रनाथ ठाकुर जी की सभ्यता प्रगति नामक निबंध से। किससे हुई है इसकी उत्पत्ति? हमारे देश में राष्ट्रीय राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की उत्पत्ति तो रविंद्रनाथ ठाकुर जी की सभ्यता प्रगति नामक निबंध से, जिसमें कहीं ना कहीं जिक्र किया गया है कि हमारे देश की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत पढ़ाई की कैसी विद्यालय में व्यवस्था होनी चाहिए। इसके अनुसार स्कूली शिक्षा विद्यालय केंद्रित ना होकर बाल केंद्रित हो। विद्यालय का इसमें उतना फोकस नहीं है, इसको बाल केंद्रित किया गया है। आप इन बातों को गौर कीजिएगा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या बाल केंद्रित शिक्षा पर जोर देती है। ये अनुवाद, ये हमारे यहाँ राष्ट्रीय पाठ्यचर्या संविधान की आठवीं अनुसूची में इंगित है। इनसे प्रश्न आते हैं कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या अनुसूची कितने में आती है, तो आठवीं अनुसूची में आती है। अभी आपने देखा कि इससे हम दो तीन सवाल पा सकते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के अंतर्गत हमारे पास दो तीन सवाल आएँगे। सबसे पहले राष्ट्रीय पाठ्यचर्या किनकी पुस्तक से लिखी गई है, तो प्रगति नामक पुस्तक रविन्द्रनाथ ठाकुर जी की है, उससे ली गई है।
दूसरा इसमें कैसा है तो बाल्य केंद्रित है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या किस प्रकार की को केंद्र मानता है तो बालक को केंद्र मान के विद्यालय की शैक्षणिक व्यवस्था को मानता है। और इसमें संविधान की कितनी अनुसूची में है, ये प्रश्न आता है। तो ये राष्ट्रीय पाठ्यचर्या संविधान की आठवीं अनुसूची में दर्ज की गई है। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। अब आ जाइए यहाँ राष्ट्रीय पाठ्यचर्या, इसका निर्माण जो अभी हम लोग राष्ट्रीय पाठ्यचर्या का प्रयोग कर रहे हैं ये 2005 है। कब का है? 2005। और ये प्रोफेसर कौन थे जिन्होंने इसको फ्रेमवर्क किया था? तो प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता, प्रोफेसर यशपाल जी की अध्यक्षता में 2005 ईस्वी में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा का निर्माण किया गया था। अभी भी हम इसी पाठ्यचर्या के अंतर्गत अपने विद्यालय में शैक्षणिक वातावरण का निर्माण करते हैं और पढ़ाते लिखाते, यानी शिक्षक की जो भी कार्यदक्षता है इसी से तैयार की गई है। आ, इसमें कुल कितने बनाए गए हैं पाठ्यचर्या निर्माण, अभी तक कितने हुए हैं? तो तीन हुए हैं। ये याद रखिएगा, तीन पाठ्यचर्या निर्माण का कमेटी बन चुका है। अब आ जाइए इसको और इसको ध्यान से देखें। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा मार्गदर्शिका सिद्धांत। ज्ञान, यहाँ क्या है? ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ा जाए। इसका रूप जो रूप रंग रूपरेखा है, इसका मुख्य है कि जीवन को बाहरी जीवन से जोड़ा जाए। किसके जीवन को? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी हमेशा बच्चों को प्रकृति से जोड़कर पढ़ाने के लिए जोड़ देते थे। तो ये हमारी जो पाठ्यचर्या है ये प्रकृति से जोड़कर बच्चों को पढ़ाने के लिए जोड़ देती है कि बच्चे प्रकृति से ज़्यादा सीखेंगे। हम उसे प्रकृति में छोड़ दें तो वह स्वतः कार्य को करके सीखेंगे। विद्यालय को पढ़ाई को रखने के लिए मुक्त, विद्यालय की पढ़ाई को रखने के लिए कैसी प्रणाली रखी गई है? मुक्त प्रणाली, यानी कि किसी भी तरह की बाध्यता नहीं हो, बच्चे को सीखने का अवसर दिया जाए, बच्चा करके सीखे, बच्चा खेल के सीखे, बच्चा गा के सीखे, बच्चा सीखे, उसमें कोई उसे किसी चीज़ के लिए उसे दंडित ना किया जाए, उसे सीखने दिया जाए। इसी क्रम में है पाठ्यचर्या पाठ्य पुस्तक केंद्रित ना होकर ये कैसा होना चाहिए, तो ये विद्यालय केंद्रित ना होकर ये बच्चों के ऊपर केंद्रित होना चाहिए। उसके बाद विभिन्न प्रकार की गतिविधियां भी इसमें होनी चाहिए। गतिविधि आधारित जो हम लोग पढ़ाते लिखाते हैं, ये राष्ट्रीय पाठ्यचर्या में ही इसका जिक्र किया हुआ है कि गतिविधि आधारित पढ़ाई से बच्चे अच्छी तरह से पढ़ना सीखते हैं, समझते हैं चीज़ों को। राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति बच्चों में आस्था जगाना, ये भी पाठ्यचर्या में कहा गया है कि हमको बच्चों को राष्ट्रीय मूल्य का धरोहर के प्रति बच्चे को तैयार करना है, बच्चे को बताना है, बच्चे को खेल खेल में सिखाना है कि वो वो जो अगर किसी भी विषय का पढ़ाई करता है तो उससे वो देश हित में, राष्ट्र हित में किस प्रकार कार्य करेगा। ये सारी चीज़ें आपको राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के अंतर्गत बताया गया है।
अब यहाँ देखिएगा, यहाँ बहुत महत्वपूर्ण है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क के 2005 का निर्माण एनसीईआरटी द्वारा किया गया है। इसको पूर्ण करने का कार्य निर्देशक प्रोफेसर कृष्ण कुमार के नेतृत्व में किया गया है। किनके नेतृत्व में किया गया है? प्रोफेसर कृष्ण कुमार। ये एनसीईआरटी के प्रोफेसर हैं और इनके नेतृत्व में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या का निर्माण किया गया है। इसका मुख्य लक्ष्य है ज्ञान को, ज्ञान का अनुभव छात्रों को देना, किसी भी ज्ञान का अनुभव छात्र को देना। जैसे अगर हम बच्चे को यहाँ अगर हम कुछ आकृति या कुछ बताकर बच्चों को बताएँ कि बच्चा ये देखो ये है, यहाँ ध्यान देंगे, बच्चों को हमको सिखाना है, तो हम अगर बच्चे को ठान ले कि हमें बच्चे को सिखाना है तो हम बच्चे को सिखा सकते हैं। जैसे हम बच्चे को दिखा रहे हैं ये क्या है, ये क्या है, ये अगर दो सेब है मानो, दो प्लस दो, यहाँ हम क्या करेंगे, इसको बताना है कि ये दो सेब है, अब इसमें प्लस इसको दो एक सेब है। अब इसको अगर हम बराबर करें तो बच्चे को हम सेब, बच्चा सेब क्या है, एक साथ हम बहुत बातें सिखा सकते हैं। सेब बच्चों एक फल है, सेब कहाँ उगता है, पहाड़ी इलाकों में उगता है। सेब कैसा होता है, तो सेब लाल होता है, ऐसे मिक्स कलर से भी होता है, थोड़ा हरा भी रहता है, थोड़ा पीला भी रहता है। और सेब खाने में कैसा होता है, तो मीठा होता है। तो यानी दो तीन जानकारी दी है। अब ये जोड़ है, दो प्लस एक बराबर कितना हुआ, तो तीन हुआ। यानी गणित के साथ हम बच्चे को सेब मीठा होता है, सेब हम खाते हैं, ऐसे करके हम सेब के बारे में, सेब की खासियत, सेब कहाँ पाया जाता है, पहाड़ी जगहों में, खासकर जो पहाड़ी इलाके होते हैं वहाँ सेब की पैदावार होती है। इस प्रकार से बच्चे को हम अनुभव के आधार पर सिखा रहे हैं। तो ये चीज़ हम बच्चे को सेब दिखा रहे हैं, सेब से गणित पढ़ा रहे हैं, साथ ही साथ हम उसको सिखा रहे हैं, भाषा बता रहे हैं, और साथ ही साथ हम उसको सिखा रहे हैं कि ये कहाँ पाया जाता है, तो हम इसको, इसका सामान्य ज्ञान, इसको भौगोलिक ज्ञान से भी जोड़ रहे हैं। यानी कि हमारी शिक्षा क्या हुई, सार्वभौमिक शिक्षा हुई। तो हम सारा दो तीन तरीके, दो तीन विषय हम एक तरह से पढ़ा रहे हैं। तो इस प्रकार की पढ़ाई पर जोर दिया गया है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के अंतर्गत। उसके बाद यहाँ आपने देखा, आपने जाना कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या का निर्माण एनसीईआरटी के प्रोफेसर कृष्ण कुमार ने किया था। इसका मुख्य लक्ष्य ज्ञान का अनुभव छात्रों को देना तथा स्वयं करके सीखने पर बल देना। करके सीखना, जैसे आपके सामने एक छोटा सा एग्जाम्पल मैंने दिया कि आपको अगर जोड़ ही बताना है और जोड़ बनाने के लिए हम क्या करेंगे, क्या अंक लिख दे, अंक से भी बच्चा सीखेगा, लेकिन हमको लगता है खाने की चीज़ अगर सेब दे तो बच्चा ज़्यादा अच्छा सीखता है। जैसे दो सीखा बच्चा, एक सीखा बराबर उसको तीन कर दिए, ठीक है, वो एक से लेकर सौ का गिनती सीखा। अभी हमारी नई शिक्षा नीति में कहा गया है कि कक्षा तीन तक के बच्चे को जोड़ तक आना चाहिए, बच्चे को गिनना आना चाहिए, बच्चे की जानकारी होनी चाहिए एक से लेकर हज़ार तक। तो हम गिनना, गिनती सब सिखा सकते हैं। इस प्रकार से रुचि कर करके हम गणित भी बच्चे को बता सकते हैं, या हम उसको अगर अच्छे से अगर हमको समझाना है। देखिए, ये है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या नीति। हमको बच्चे को सिखाना है तो यहाँ पर हम दो लिखे हैं तो दो के नीचे हम दो सेब बना देंगे। ये दो सेब बना दिए, प्लस कर दिए, एक कर दिए तो यहाँ एक सेब बना दिए, जो कि हमारे किताबों में भी आजकल आ गया है। और उसको तीन बना दिए, यहाँ पे हम इसको क्या कर देंगे तो तीन सेब बना दिए। यानी कि बच्चा का इस तरह से बच्चों की रुचि जगी, यानी तीन सेब। तो इस प्रकार से बच्चा चीज़ों को भी सीख रहा है, अंकों को भी सीख रहा है, बच्चे में पढ़ाई से डर नहीं है और बच्चा हमारी पढ़ाई को जान रहा है। तो ये पाठ्यचर्या का निर्माण इसीलिए किया गया है कि बच्चे को पढ़ाई से रुचि हो, बच्चा अरुचि ना पाए। तो आप समझ रहे हैं, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या नीति के अंतर्गत हम इस तरह से बच्चों को पढ़ाते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ सुझाव हैं जो कि हमारे पाठ्यचर्या में है, जिसको जानना है। प्रमुख सुझाव, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या नीति की प्रमुख सुझाव। ये चूँकि ऑनलाइन क्लास है तो ऑनलाइन क्लास के लिए हमारा क्या काम है कि हमारा काम है मटेरियल बनाना। तो हम मटेरियल बनाए हैं कि बच्चा इंटरेस्ट ले। किसी भी प्रकार की सूचना को ज्ञान मानने से बचना। हमें बच्चे को सूचना तो देनी है, लेकिन उसे ज्ञान नहीं मानना है, उसकी जानकारी होनी चाहिए। ये पाठ्यचर्या आपको बताता है कि बच्चे को किसी भी प्रकार की सूचना को ज्ञान नहीं मानना है। विद्यार्थी को दी जाने वाली शिक्षा सूत्र जैसे अधिक ज्ञात करना, ज्ञात से अज्ञात की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, ये व्यवस्था हमको, ये व्यवस्था के अंतर्गत बच्चे को हमको सिखाना है। जैसे मैंने अभी आपको सेब का एग्जाम्पल देके गणित बताया, अंकों को सिखा रहे हैं, किससे अंक सिखा रहे हैं हम? फलों से। तो ये क्या है? मूर्त से अमूर्त से मूर्त की ओर हम बच्चे को सिखा रहे हैं, अज्ञानता से ज्ञान की ओर। ये तरीका होना चाहिए सिखाने का। सजा व पुरस्कार की भावना इसे सीमित रूप से प्रयोग करना है। हमको बच्चों को सजा देने से बचना है। रुचिकर पढ़ाई पढ़ाइए ना, बच्चे को सजा देने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। बच्चा पेंटिंग भी करना सीखेगा, बच्चा गणित भी सीखेगा, बच्चा भाषा भी सीखेगा, बस उसे रुचि जगाने की ज़रूरत है। तो ये हमारी पाठ्यचर्या इसके लिए हमें जोड़ देती है। सह शैक्षणिक गतिविधि से बच्चे को सिखाना, ये जो है ये भावना बच्चों में आनी चाहिए कि सह शैक्षणिक गतिविधि होना चाहिए। जैसे मैं कोशिश करती हूँ कि बच्चों को पेपर दूँ, पेज दूँ और पेपर पेज पेंसिल देकर मैं बोर्ड पे करती हूँ और बच्चों को कहती हूँ ये काम आप चार्ट पेपर पे करो। किताब की ही चीज़ें होती है, लेकिन मैं उसको क्या करती हूँ, चार्ट पेपर में करवाती हूँ। तो ये क्या है? ये हमारी पाठ्यचर्या के अंतर्गत जो तो हमारी पाठ्यचर्या 2005 है, इसमें हमें बताया गया है कि पढ़ाई लिखाई बोझ ना हो, बच्चा रुचि ले। यही हमारा एनसीएफ है और इसके अनुसार बच्चे को मातृभाषा में शिक्षा कार्य कराना है। तो मातृभाषा यानी हमारे यहाँ जो मातृभाषा है बच्चे को हिंदी में सिखाते हैं, मैथिली में सिखाते हैं, सिखाते हैं बच्चे को, अपने घर में बच्चों को बंगला में सिखाते हैं, यानी जो मातृभाषा है। मोटी किताब से बच्चों में क्या होता है, असफलता आती है। मैंने कहा ना कि मैं मोटी किताबों को क्या करती हूँ, बोर्ड में ला देती हूँ और बोर्ड पे बच्चों को कहती हूँ चार्ट पेपर पे करो। इस प्रकार से उपदेश नहीं देकर हम वातावरण का निर्माण करते हैं। ज़्यादा उपदेश नहीं देना है और हमें क्या करना है, वातावरण निर्माण करके बच्चों को सिखाना है। बच्चों को स्कूल से बाहर जीवन से तनाव मुक्त वातावरण प्रदान करना है। हमारे बच्चे विद्यालय में आते हैं सीखने के लिए, तो यहाँ हम उन्हें तनाव ना दे, उन्हें किताब कॉपी के बोझ में ना रखें, उनको खेल खेल में पढ़ाई, बड़ी से बड़ी पढ़ाई सिखा दें। यही हमारा उद्देश्य होना चाहिए और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या नीति यही बताती है। इस प्रकार से शिक्षा, यहाँ एक टॉपिक और है, इसको भी आप लोग ध्यान दें, बहुत अच्छा है। शिक्षकों को अकादमिक संसाधन व नवाचार की समझ प्रदान करना, ये भी हमारी पाठ्यचर्या हमें कहती है कि हम नवाचार का प्रयोग करें और बच्चों को सिखाएँ। तो ये हमारा पाठ्यचर्या 2005 में ही है, एनसीएफ 2005 में ही है। पुस्तकालय में बच्चों को स्वयं पुस्तक चुनने का अधिकार हो, बच्चे को हम पढ़ने लिखने के लिए स्वतंत्रता प्रदान करें। सांस्कृतिक कार्यक्रमों में मनोरंजन के साथ सौंदर्य बोध भी दे, हम सौंदर्य बोध का भी पाठ कराएँ। समुदाय को मानवीय संसाधनों के रूप में प्रयुक्त करें। हमारा जो समुदाय है, बच्चों का परिवार है, हमारे आस पड़ोस है, हम बच्चों को समाज से जोड़ें, समाज का सहयोग लें, ये भी हमारे पाठ्यचर्या हमें कहता है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या हमें कहता है। मानसिक स्तर तथा योग्यता के अनुसार पाठ्यक्रम दें। शांति शिक्षा को बढ़ावा दे। शांति शिक्षा शिक्षा बहुत आवश्यक है। बच्चों को सीखने के लिए शांति के साथ सीखने के लिए प्रेषित करें। महिलाओं के प्रति आदर, ये भी महत्वपूर्ण है। कार्यक्रमों का आयोजन होना चाहिए महिला के प्रति। हम लोग आजकल दहेज, बाल विवाह, विधवा विवाह, इस सब के बहुत सारे मैटर्स को, सामाजिक कुरीतियों को बच्चों के बीच में भ्रूण हत्या, ये सब के बारे में बच्चों को बताते हैं। ये भी हमारी राष्ट्रीय पाठ्यचर्या नीति के अंतर्गत ही है। बालकों को चहुमुखी विकास के लिए पाठ्यक्रम प्रदान करना, यानी बच्चा हमारा सीखे। हमारा बच्चा हमारे पास छः साल की उम्र में आता है। कितने साल की उम्र में आता है? छः से चौदह साल का बच्चा हमारे पास आता है। तो छः से चौदह साल का बच्चा, यानी बच्चा बड़ा हो रहा है और चौदह साल में परिपक्व हो गया, तो ये बच्चा सीखे हमारे पास से। हमारी ऐसी रणनीति होनी चाहिए, हम बच्चों को सिखाएं, ऐसी तैयारी होनी चाहिए।
उसके बाद यहाँ है, क्या है यहाँ? एनसीएफ 2005 का प्रमुख सूत्र है बिना भार के अधिगम, लर्निंग विदाउट बर्डन। बच्चे को सिखाना है बिना भार के, बिना टेंशन के, बच्चा हमारे साथ कर के सीखे, इसकी योजना हमें राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अंतर्गत मिलती है। और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 में शिक्षकों के प्रति दृष्टिकोण के अंतर्गत कहा गया है, शिक्षक ज्ञान का स्रोत नहीं अपितु सुगम करता हो। शिक्षक ज्ञान का स्रोत नहीं, इतना ज्ञान हो कि बच्चा का पढ़ाई इजी करा दे, बस यही कोशिश है हर शिक्षक के लिए कहा गया है। उसी प्रकार अब आप देख रहे हैं कि हमारी पाठ्यचर्या जो है हमें ये सिखाती है, समझाती है कि हमें बच्चे को तैयार करना है, ऐसा तैयार करना है कि बच्चा बोझिल ना हो, बच्चा पढ़े, बच्चा सीखे, बच्चा आगे बढ़े। आशा करती हूँ ये चैप्टर आपको बहुत सारी बातें बहुत सहजता से बताया होगा। अपने फीडबैक्स ज़रूर देंगे, कोशिश है मेरी और अच्छा करूँ। तब तक के लिए नमस्ते, प्रणाम, मैं पुनः हाजिर हो जाऊँगी।